में हैं। 21 के आसपास पार्टियां हैं वो विरोध कर रही हैं। चार मंजिल की संसद है ये और पुरानी संसद जो है वो उन्नीस सौ सत्ताईस में बनी थी, अंग्रेज़ों ने बनाई थी। ये अभी live तस्वीरें आ रही हैं। महात्मा गांधी की स्टेच्यू जो पुरानी संसद में है, गेट नंबर एक के जस्ट सामने है ये महात्मा गांधी की स्टेच्यू। यहाँ पर अक्सर हमको धरना देते हुए नज़र आते हैं विभिन्न पार्टियों के लोग जिनको कुछ गिला शिकवा रहता है संसद से संबंधित मामलों में। इसी के जस्ट बगल में दिख रही है नई संसद, उनकी दीवारें दिख रही हैं। और आज तो सेंगोल भी रखा जाना है स्पीकर की कुर्सी के बगल में। सेंगोल कल ही तमिलनाडु के जो थिरुवाड़ू थुरई अधीनम मठ के संत आए थे, उन्होंने पीएम मोदी को सौंप चुके हैं ये। और सेंगोल की महत्ता बड़ी ज़बरदस्त है। बताया गया कि जो चोल साम्राज्य था आठवीं सदी में, जब वो सत्ता हस्तांतरित करते थे तो जो राजा होता था उसको सेंगोल याद दिलाता था कि आपको निष्पक्ष शासन करना है करना है और समानता से आपको दंड विधान का भागीदार लोगों को बनाना है और ख़ुद भी ये याद रखना है कि आप भी इस विधान से परे नहीं हैं। तो राजा और प्रजा दोनों को कर्तव्य याद दिलाता हुआ सेंगोल, जिसे हिंदी में राजदंड कहा जाता है, और कई नियम हैं इनके पालन करने पड़ते हैं उसके तहत। नई पार्लियामेंट, ये नरेंद्र मोदी जी और संसद में लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जी ये नई पार्लियामेंट के परिसर के पास आ चुके हैं। और कलश दिख रहा है हमको हाथ में, पुरोहित जी के हाथ में कलश है। ये कलश जो है वो नए नई शुभारंभ का प्रतीक है और इसमें पत्तियां जो लगाई जाती हैं वो आम की पत्तियां लगाई जाती हैं। आम की पत्ती अगर ना हो तो कुछ और उपयोग में लाया जाता है। भारतीय परंपरा और संस्कृति में ये इसका बड़ा महत्व है। इसके अंदर पानी रखा होता है। तो बड़ी बात यह है कि नई संसद में जो जॉइंट पार्लियामेंट बैठक होगी उसके लिए बारह सौ बहत्तर लोग बैठ सकेंगे। और प्रणब मुखर्जी साहब जब थे तब उन्होंने, जब राष्ट्रपति थे वो, तब उन्होंने ये याद दिलाया था कि जो पुरानी संसद है वो छोटी पड़ रही है और इसीलिए नई संसद की आवश्यकता है। अच्छा, पुरानी संसद जो है वो भूकंप रोधी नहीं है, मतलब भूकंप कभी भी आए तो वो बहुत बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो सकती है और जान माल दोनों की हानि हो सकती है। अब आप सोच सकते हैं कि जो हमारे नेता हैं वो कितने कीमती हैं, कितने प्रेशस हैं हमारे लिए। और ये सामने हम देख रहे हैं इस समय अधीनम मठ के जो संत हैं वो विधिवत पूजन कर रहे हैं और यज्ञ वेदी सामने हमें जलती हुई दिखाई दे रही है। वैदिक हवन होगा और हवन के बाद में फिर सर्वधर्म प्रार्थना होगी। उसके, उसमें सभी धर्मों के लोग, सभी मज़हब के, रिलीजन के लोगों को बुलाया गया है। जिन जिन को न्योता मिला, कल हमने देखा बहुत से लोगों ने अपना न्योता जो है वो ट्विटर पर भी शेयर किया है। तो वो सर्वधर्म प्रार्थना करेंगे और शांति पाठ होगा। शांति पाठ सिर्फ भारत की शांति की नहीं, हम विश्व शांति की कामना करते हैं। वसुधैव कुटुंबकम की संस्कृति है हमारी। इसका मतलब यह है कि वसुधा ही, वसुधा मतलब पूरी धरती ही हमारी कुटुंब है। अयम निजः परो वेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम। इसका मतलब है अयम निजः परो वेति, वो मेरा है, वो तेरा है, ये मेरा है ही नहीं, या फिर ये मेरा है। ये जो भाव है, इस भाव से काम नहीं करते हम। अयम निजः परो वेति गणना लघु चेतसाम, ये सारे भाव छोटे आ, लोगों का सोच है। और उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम, उदार चरित लोगों के लिए ये पूरा विश्व ही कुटुंब है। और इसलिए हम सहोदर भाव रखते हैं, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में ब्रदरहुड। तो हम सभी से ब्रदरहुड रखते हैं, एक दूसरे के प्रति सहानुभूति। और सेंगोल का बिल्कुल करीबी से ये दृश्य दिखाया जा रहा है। सिल्वर का अंदर है, मटेरियल है इसमें, और ऊपर जो प्लेट लगी हुई प्लेटेड है, गोल्ड प्लेटेड, मतलब पॉलिश गोल्ड का है। नंदी यहाँ पर सबसे ऊपर विराजमान है और सबको पता है कि नंदी किसका वाहन है। कुछ लोगों ने इसको धार्मिक चिन्ह से जोड़ने की भी बात कही, जैसे एस टी हसन समाजवादी पार्टी के सांसद हैं, उन्होंने कहा ये तो धार्मिक चिन्ह है। ऐसी कई पार्टियां हैं जो इसको धार्मिक चिन्ह बता रही हैं, लेकिन ये धर्म का चिन्ह नहीं है, ये निष्पक्षता का एक प्रतीक है। भारतीय परंपरा का वो स्वरूप जो प्राचीनतम है। सेकुलर शब्द तो अभी अभी रखा गया 1976 में। हम तो सर्व धर्म समभाव, मतलब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, ऐसा नहीं कि एक को पहले मिलेगा या ज़्यादा मिलेगा। इसको सर्वधर्म समभाव बोलते हैं। सेकुलरिज्म से कहीं बड़ी परिभाषा है ये, हम उसके अनुयायी हैं, हम उसको मानने वाले हैं। और यहाँ पे यज्ञ वेदी पर विधिवत पूजन शुरू हो चुका है। यज्ञ का विधान क्या है, ये बहुत बड़ी बात है। अग्नि जो हम जलाते हैं, भारतीय परंपरा में अग्नि को हम ये मानते हैं कि सिर्फ धर्म से संबंधित नहीं है ये। अग्नि जो है वो सारे लोकों में है, आकाश में भी है, पाताल में भी है, समुद्र के अंदर भी है, और जितनी आकाश गंगा हैं जितनी भी आकाशगंगा हैं, सेवरल गैलेक्सीज हैं इस विश्व ब्रह्मांड में, उनमें अग्नि मौजूद है। हम जो भी प्रार्थना करते हैं वो अग्नि के माध्यम से सारी दिशाओं में, सारे लोकों में पहुंचती है, ऐसी भारतीय मान्यता और परंपरा कहती है। इसलिए ये यज्ञ का विधान है। यज्ञ से हम दसों दिशाओं को अपना संदेश भेजते हैं। दस दिशाएं भी भारत ने ही बताई हैं। पहले तो लोग सोचते थे कि चार ही दिशाएं होती हैं, लेकिन दस दिशाएं बताई गई हैं। ये भारतीय परंपरा है। अब देखिए कितना अद्भुत इतिहास है कि दस दिशाएं जो बता रहा है वो देश हम हैं। और ये भारतीय परंपरा सिर्फ एक जगह सीमित नहीं है, बहुत सारी जगह पर जो लोग रहते हैं वो इस परंपरा को निभाते भी हैं। दस दिशा का नाम आप देखिए, ऊर्ध्व, ऊर्ध्व मतलब ऊपर, ईशान, ईशान मतलब होता है कि पूर्व और उत्तर के बीच में जो कोण आता है वो ईशान कोण है। आग्नेय, आग्नेय मतलब पूर्व और दक्षिण के बीच का जो कोण है, दक्षिण नैऋत्य कोण, पश्चिम और वायव्य, वायव्य कोण है जो वो साउथ और वेस्ट के बीच में आता है, और उत्तर और अधो और मध्य, इस तरह दस दिशाएं हैं। और इन तक संदेश पहुंचाने का ये माध्यम होता है यज्ञ या हवन। ये महत्वपूर्ण है। हम कामना करते हैं कि हम जो भी कार्य करने जा रहे हैं, ये जो नई संसद बनने, आ, आ, संसद बनी है उसका हम विधिवत शुभारंभ कर रहे हैं। और ये निवेदन होता है उन दस दिशाओं के दिक्पाल से कि हम जो कार्य कर रहे हैं आप उसमें अपना आशीर्वाद बनाए रखिएगा। ये भारतीय परंपरा है। अलग-अलग दिशाओं के अलग-अलग दिक्पाल हैं। उन ये सोचिए कि ये ठीक उसी तरह से फील्ड मार्शल टाइप का मामला है, अलग-अलग जगह पे खड़े हुए हैं। खैर, बात अभी नई संसद की भी कर लेते हैं, पूजा पे बाद में आएंगे, पद्धतियों पे बाद में आएंगे। नई संसद जो है, हमने देखा था कि जिस समय एक बार आतंकी हमला हुआ था तो उस समय बहुत दिक्कत हुई थी लोगों को भागने में, बचने में, तब भी महसूस की जा रही थी। अच्छा, स्पेस भी छोटा हो रहा है, स्पेस कम पड़ रहा था वहाँ पर। लोकसभा में 543 सीट हैं और राज्यसभा में 245 सीट है बैठने की, जबकि ये माना गया कि भारत की जो जनसंख्या है वो 1976 के बाद में ढाई गुना करीब बढ़ चुकी है। 1976 में लगभग लगभग तिरपन करोड़ हमारी जनसंख्या थी 1975-76 में, और उसके बाद में अभी ढाई गुना बढ़ गई। तो उस हिसाब से जो रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए संसद में, सांसद सांसद के रूप में, सांसद जनता का प्रतिनिधि है, उनका संसद का काम आ, नियम और कानून बनाना है और जनता का काम और उनका काम, हम सबका काम है, उनका पालन करना है। तो एक व्यक्ति पर इस इस समय अगर हम देखें तो 25 लाख लोगों पे <laughs> एक सांसद हैं औसतन, वो थोड़ा कम है। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि 2026 में परिसीमन होगा और 2026 में परिसीमन के बाद में ये संख्या बढ़ेगी। तो ये जो 888 लोकसभा की सीट है वो यूं ही नहीं बनाई गई है। इसका मतलब ये है कि यहाँ 888 लोग बैठने वाले हैं या सांसद बैठने वाले हैं। और इसी तरह से वैसे बारह जो सांसद होते हैं ओवर ओवरऑल वो नॉमिनेट भी किए जाते हैं राज्यसभा में, और 245 टोटल होते हैं, सबकी अभी सीट है। वहाँ तीन सौ चौरासी होगा राज्यसभा में। राज्यसभा को अपर हाउस कहा जाता है, लोअर हाउस होता है लोकसभा हमारे यहाँ पर। अब राज्यसभा का जो चुनाव है वो उसकी प्रक्रिया थोड़ी अलग है। लोकसभा के चुनाव को तो सबको पता है कि जनता जो है वो वोट डाल देती है। राज्यसभा का चुनाव जो है वो वहाँ पर विधायकों के और चुने हुए प्रतिनिधियों के आधार पर राज्यसभा में चुनाव हो, हो, होता है। और प्रणब मुखर्जी साहब ने कहा था कि 1000 सीट्स लोकसभा में होनी चाहिए, उसके बाद से ज़रूरत महसूस की जा रही थी। अच्छा, नई संसद में है सिक्योरिटी फीचर्स बहुत ज़्यादा होंगे, इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लो होगा वो बहुत अच्छा होगा, ऑडियो विजुअल जो इस समय ज़रूरत होती है वो भी बहुत अच्छा होगा, वेंटिलेशन बहुत अच्छा होगा। ये सारी चीज़ पुरानी संसद में नहीं थी। पुरानी संसद का होगा क्या? अभी तक ये जो बात सामने आई है कोई बहुत बड़ी प्लानिंग नहीं बनी है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि इसका उपयोग संसद के दूसरे कामों में कभी जैसे प्रोग्राम हो तो उसमें किया जाएगा या फिर संग्रहालय में इसको तब्दील कर दिया जाएगा, ऐसा कहा जा रहा है। तो ये आर्किटेक्ट इसका डिज़ाइन बहुत गजब है, त्रिभुजाकार है और त्रिभुज का हमारे शास्त्रों में भी अलग ही महत्व है। एक तरह के का पिरामिड के रूप में हम उसको देखते हैं त्रिभुज को, और पिरामिड में हम देखते हैं कि पिरामिड आकार जो मिस्र में भी हम देखते हैं उसके पीछे एक थॉट प्रोसेस ये रहती है कि पिरामिड के जो टॉप में है वो ऊर्जा का प्रभाव सबसे ज़्यादा होता है और वो फिर सा, सारी जगह पर ऊर्जा प्रभाव प्रभाव प्रवाहित करता है। ये हमारी आर्किटेक्ट का एक बेजोड़ उदाहरण है। और नई संसद में तो अशोक स्तंभ और भारतीय प्रतीक वाले जो तीन शेर बने हैं वो भी लगा हुआ है, साढ़े नौ हजार किलो के हैं वो, और ब्रॉन्ज की मूर्ति बनी हुई है तीन शेर। उसके ऊपर बड़ा विवाद हुआ था, हमने देखा था कि बहुत सी पार्टियों ने संसद में वहां पे भी चले गए थे कोर्ट में भी चले गए थे कि ये जी ये जो शेर हैं वो तो हिंसक दिखाई दे रहे हैं और कई पार्टियों ने इसका विरोध किया था और आरोप लगे बीजेपी के ऊपर कि सरकार क्या इनको हिंसक दिखाना चाहती है। लेकिन बाद में ये समझ में आया कि चूंकि वो इतने बड़े बनाए गए हैं, अब वो जो मूर्ति है संसद में शेर की, जो तीन शेर हैं जो सारनाथ के अशोक के स्तंभ से लिया गया है, वो जो मूर्ति बनाई गई है वो मूर्ति जो है वो नीचे से अगर हम देखें तो उसमें दांत नजर आते हैं। अब ये सेंगोल के सामने नतमस्तक होते हुए साष्टांग प्रणाम करते हुए नरेंद्र मोदी जी, पीएम नरेंद्र मोदी साष्टांग प्रणाम कर रहे हैं सेंगोल को, और ये विधान उनको बताया गया होगा कि इसका सम्मान करना चाहिए। तो नरेंद्र मोदी जी मुझे लगता दो चार कदम आके साष्टांग प्रणाम भी खुद ही अपने मन से उसको किए हैं। सेंगोल पारदर्शिता का एक नमूना है। जब 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा कि नेहरू जी आप कैसे अपनी सत्ता स्थानांतरण हस्तांतरण को सेलिब्रेट करना चाहेंगे, तो तत्कालीन समय में सी राजगोपालाचारी जी से कहा गया गवर्नर जनरल, तो उन्होंने सुझाया कि ये तो थिरुवाड़ू थुरई अधीनम मठ है, वहाँ पता लग जाएगा आपको, उनसे मिलिए। उन्होंने बताया कि 8वीं सदी में चोल साम्राज्य में ऐसा होता था कि राजा पारदर्शिता और निष्पक्षता से शासन करता था और उसका प्रतीक है ये सेंगोल राजदंड है। अच्छा, राजदंड की अलग महत्ता है। राजदंड मतलब सिर्फ ये नहीं कि किसी को दंड देना है, राजदंड मतलब कुछ नियमों का वो समूह है जिसको राजा को पालन करना है और उन नियमों के आधार पर प्रजा भी ये समझती है कि ऊपर राजदंड है, अगर हम कोई गलत काम करेंगे तो राजदंड हमको देख रहा है या उल्लंघन करेंगे तो हमको दंड मिलना स्वाभाविक है। ये प्रक्रिया है। हमारे यहाँ भी इंडियन पीनल कोड बना है, वो राजदंड का ही एक हिस्सा है। और जितने भी संसद में कार्यविधान के जो नियम बने हैं वो भी राजदंड का ही हिस्सा है। ये सारे नियम कानून का उल्लंघन जब करते हैं तो उसमें अलग-अलग प्रकार का पनिशमेंट या सजा दी हुई है, इसलिए इसे किसी एक जगह जोड़ना ठीक नहीं। अच्छा, ये सेंगोल आया कैसे, इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। कहानी यह है कि पद्मा सुब्रमण्यम नाम की डांसर हैं और अमृत काल चल रहा है इस समय, आज़ादी का 75वां साल, तो अमृत काल को सरकार सेलिब्रेट कर रही है। उसमें सरकार ने ये सोचा कि हम विभिन्न लोगों से उनके अनुभव लेंगे, तो हमने ये देखा कि विभिन्न स्कूलों में भी इसकी प्रतियोगिताएं हुई हैं। अमृतकाल के ऊपर अपने अपने आज़ादी में जो गुमे हुए लोग हैं उसके बारे में आप बताइए, आसपास के लोगों के बारे में बताइए। बच्चे लोग चिट्ठी लिखते थे, लोगों ने चिट्ठी लिखी, तो चिट तो ये पद्मा सुब्रमण्यम जी जो डांसर हैं उन्होंने भी चिट्ठी लिखी उन्होंने चिट्ठी लिखी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, कहा कि इसको it should be widely publicised कि सेंगोल का महत्व क्या है, वो कहाँ खो गया है। तो फिर उसकी ढूंढम ढूंढ मची कि भाई जिस समय राजगोपालाचारी जी ने अधीनम को कहा था, अधीनम के जो संत थे वहां पर वेडुक्की बंगारू, उन्होंने नेहरू जी को सौंपा था, तो वो छड़ी गई कहाँ? तो कल हमने देखा नरेंद्र मोदी जी ने, पीएम ने कहा कि वो छड़ी को वो नेहरू जी की वॉकिंग स्टिक उनकी संग्रहालय में रख दिया था और वॉकिंग स्टिक बताया जा रहा था, जबकि ये प्रयागराज में था। प्रयागराज में इसको नेहरू जी की एक छड़ी वॉकिंग स्टिक बता के रख दिया गया था। अच्छा, कांग्रेस पार्टी ने आरोप लगाया, जयराम रमेश जी का हमने बयान भी सुना था, उन्होंने कहा कि ऐसा कोई लिखित दस्तावेज नहीं है, कानूनी दस्तावेज तो नहीं है इसके बारे में कोई, लेकिन कांची स्वामी ने उन्नीस सौ अठहत्तर में अपने शिष्यों को इसके बारे में बताया था कि नेहरू जी को यह सेंगोल मिला था आजादी के जो ट्रिस्ट ऑफ डेस्टिनी भाषण हो था उन्नीस सौ सैंतालीस में चौदह अगस्त की मिडनाइट रात को, पंद्रह अगस्त की शुरुआत में, तो उस दिन नहीं, पंद्रह अगस्त की मिडनाइट और सोलह अगस्त की शुरुआत में, तो ट्रिस्ट विद डेस्टिनी का जो भाषण था, वो जो भाषण है उसके पंद्रह मिनट पहले ये नेहरू जी को सौंपा गया था सेंगोल, ताकि आप पारदर्शिता से शासन कर सकें, दंड विधान के हिसाब से इस देश को चलायमान कर सकें। और ये भारतीय संस्कृति कनेक्ट करती है राजेंद्र चोल या चोल साम्राज्य से इस साम्राज्य को, मतलब वर्तमान साम्राज्य को, भारतवर्ष के वर्तमान साम्राज्य को। तो ये इसका महत्व था। पद्मा सुब्रमण्यम जी की चिट्ठी से सबसे पहले ये बात सामने आई थी इसके बारे में। फिर वो सबको पता है कि अमित शाह जी ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें बताया कि सेंगोल का क्या महत्व है, राजदंड को हम कितना सम्मान देते हैं। तो सारे जितने भी कल हम संत देख, सारे संत देखे वो आए, अभी वो जो दिखाई दे रहे हैं वो सारे वहीं के संत हैं, अधीनम के ही संत हैं वो, और प्रार्थना कर रहे हैं कि आ, कल उन्होंने प्रार्थना की, अभी भी थोड़ी देर पहले प्रार्थना कर रहे थे, अब सेंगोल को लेकर चल पड़े हैं आगे, और उसके बाद में इसको विधिवत स्थापित किया जाएगा। इंस्टॉलेशन ऑफ स्केप्ट्रे इसको कहा गया है, इंग्लिश में इसको कहते हैं सेंगोल को। तो सेंगोल इसीलिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। दंड विधान, राजदंड का विधान क्या है कि चाणक्य नीति में भी कहा गया है, भारतीय परंपराओं में भी कहा गया है कि दंड के बिना व्यक्ति उद्दंड हो जाएगा और इसीलिए किसी भी व्यक्ति का निरंकुश शासन ना हो, उस पर रोक लगाने के लिए राजदंड होना चाहिए या सेंगोल की एक जैसी परंपरा होनी चाहिए। हमारी भारतीय परंपरा तमिल तमिल संस्कृति में कहा, कल हमने पीएम मोदी जी को भी सुना, उन्होंने ये कहा कि ये महान परंपरा हमारी संस्कृति में थी और इसको भुला दिया गया था, और जबकि इसको लोगों के सामने दिखाने की ज़रूरत थी, क्योंकि ये हमारे उस पुराने सनातन पुराने भारतीय साम्राज्य को नए साम्राज्य से कनेक्ट करती है। क्योंकि बीच में तो हमने देखा कि जब 1000 के आसपास भारत के ऊपर हमला शुरू हुआ और मोहम्मद गौरी आया, उसके बाद सबसे पहले तो मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया था भारत के ऊपर, फिर मोहम्मद गौरी और बहुत सारे लोगों ने आक्रमण किया, फिर मुगल काल के बाद फिर अंग्रेज़ों का शासन आ गया, ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ चार में मसाले बेचने आई और बहुत सारी चीज़ें बेचने आई, उसने अब बहुत सारी चीज़ें बेच दी और राजा बन के बैठ गए थे वो लोग। उसके बाद में ये जो पूरा ग्रे पीरियड है, उस ग्रे पीरियड में भारतीय परंपराओं का हास हुआ, बहुत सारे अपभ्रंश आए, भारतीय साहित्य का हास हुआ। इसी बीच में तक्षशिला और नालंदा जलाए जाने की घटनाएं हुई। इसी बीच में औरंगजेब ने कई जगह पर मंदिरों को तोड़ा, मुगलों ने कई जगहों को मंदिरों को तोड़ा, ये सारी घटनाएं इस बीच में हुई हैं। तो वो सारा जो डार्क पीरियड था भारतवर्ष का, भारत का, वो कनेक्ट नहीं हो पाया अपनी जड़ों से। ये जो सेंगोल है ये अपनी जड़ों से कनेक्ट करने का माध्यम है और ये याद दिलाएगा राजा को। वर्तमान में राजा नरेंद्र मोदी जी हैं। हालांकि हमारे यहाँ हमने देखा कि राष्ट्रपति का भी एक बहुत महत्वपूर्ण है और हिस्सा है लोकतंत्र में और सर सबसे बड़ा मुखिया भी माना जाता है, लेकिन इसका विवाद हुआ। बहुत सारी पार्टियों ने कहा कि हम नहीं आ रहे हैं क्योंकि राष्ट्रपति महोदय को इसमें बुलाया नहीं जा रहा है। लेकिन आ, सुप्रीम कोर्ट में जब वो गए तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कहाँ से ले आते हैं ऐसी याचिका आप लोग, हम हम आपको जुर्माना लगा देंगे। तो फिर सरकार के वो जो जनरल हैं, सॉलिसिटर जनरल, उन्होंने कहा कि ये तो चले जाएंगे हाई कोर्ट। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं हाई कोर्ट नहीं जाऊंगा, अगर हाई कोर्ट चला जाऊंगा तो हाई कोर्ट भी हमको भगा देगी और मोदी सरकार को ये कहने को मिल जाएगा कि देखिए आप तो दो दो जगह से चले गए हैं। तो फिर ये गए नहीं हाई कोर्ट में, उन्होंने अपनी याचिका वापस ले ली। लेकिन राष्ट्रपति महोदय अगर ना भी करें तो जनता ने कहा कि क्या क्या दिक्कत है, राजा कर सकता है। नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने नई संसद बनाने का बीड़ा उठाया था। बेसिकली सेंट्रल विस्टा पूरा नया बन रहा है। वहाँ पर हमने देखा कि सेंट्रल विस्टा मतलब प्राय पीएमओ के साथ में जो राष्ट्रपति भवन और राजपथ के अगल बगल में जो ऑफिसेस हैं, जिसमें नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक के साथ में और आगे जितने भी दफ्तर आते हैं, सारे भवन आते हैं, वो बिल्कुल नए नई तरीके से गढ़े जा रहे हैं। लगभग लगभग बीस हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट है और नई जो संसद है वो लगभग लगभग शुरुआती इसका जो एस्टिमेट था वो 900 करोड़ से थोड़ा कम था, लेकिन अभी ऐसा कहा जा रहा है कि हज़ार करोड़ से ऊपर का हो जाएगा और नई संसद का जो वो है एस्टिमेट बनाने का। अब ये सेंगोल ऐतिहासिक महत्व की ये झलकी सामने दिखाई दे रही है। सेंगोल प्रतिष्ठित किया जा रहा है, इंस्टॉल किया जा रहा है अपने वास्तविक जगह पर, जिस जहां इसकी जगह होनी चाहिए थी। और ओम बिरला जी लोकसभा अध्यक्ष साथ में हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको स्थापित कर दिया। अद्भुत क्षण है ये, ये याद दिलाता रहेगा, भारत के हर एक व्यक्ति को भी याद दिलाता रहेगा कि दंड विधान के हिसाब से चलना है। अच्छा, राजा कभी-कभी क्या होते हैं कि आ, कोई राजा भी वैसे इंसान ही है, हालांकि वो जब कुर्सी पे बैठ जाते हैं तो उनको उस तरीके से व्यवहार करना है कि वो सभी के लिए हैं, लेकिन मान लीजिए किसी क्षण राजा के मन में अहंकार आ गया या निरंकुशता की भावना आ गई तो ये राजदंड उसको याद दिलाएगा कि नहीं, आप प्रजा के लिए बने हो, व्यक्तिगत कार्यों के लिए नहीं बने हो, या व्यक्तिगत आपको दुर्भावना किसी से रखनी नहीं है। कार्य विधान में आ, समानता के साथ चलते हुए सेकुलरिज्म जिसको बोलते हैं, ट्रू सेकुलरिज्म, सर्वधर्म समभाव और इक्वालिटी टू ह्यूमन। और सिर्फ ह्यूमन नहीं, भारतीय परंपरा में तो सिर्फ ह्यूमन की बात ही नहीं कही गई, भारतीय परंपरा में तो प्राणी मात्र कहा गया है। प्राणी मात्र में तो जानवर भी आ जाते हैं, पेड़ पौधे आ जाते हैं, नदी आ जाती है। नदी को भी हम जीवंत मानते हैं, गंगा नदी को जीवंत माना गया है और उसको लिविंग का दर्जा भी दिया गया हुआ है। ऐसी नदियों को भी हम लिविंग मानते हैं। इस समय दीप प्रज्वलन के साथ में इसकी विधिवत शुरुआत हो चुकी है नई संसद की, और सेंगोल को भी पुष्प चढ़ाए जा रहे हैं। यही है वो क्षण, ऐतिहासिक क्षण जिसके बारे में पीछे। अच्छा, वैसे कई लोगों ने बोला कि सेंगोल नाम की क्या चीज़ है, ये कौन सी मिसाइल है, क्योंकि एकदम से।